गंगा के प्रति मुस्लिमों की अकीदत देखनी हो तो Farrukhabad के सोता बहादुरपुर गांव आइए। यहां रमजान में रोजेदार गंगा जल से वजू कर पांच वक्त की नमाज अदा करने के साथ ही अफ्तार और सहरी की रवायत को अंजाम दे रहे हैं। गंगा घाटों पर जहां सत्यनारायण की कथा के बोल गूंजते हैं, वहीं कुरान की आयातों से तिलावत भी सुनाई देती है। घाटों पर जब ये दृश्य दिखते हैं तो गंगा की ये आत्मकथा भी सुनाई देने लगती है। कोई वजू करे मेरे जल से, कोई मूरत को नहलाए, मानो तो मैं गंगा मां हूं, ना मानो तो बहता पानी। अफ्तार और सहरी में मुस्लिम भाइयों के लिए गंगा जल का खास महत्व है। यहाँ के मुसलमान अपनी नाव से गंगा के भक्तों को गंगा पार भी उतारते हैं और जब गंगा की लहरों में फंसकर किसी की जान पर बनाती है तो इसी गांव के मुस्लिम गोताखोर गंगा की लहरों को चीरते हुए डूबते हुए की जान बचाते हैं। इन सभी कार्यों से यहाँ के मुसलमानों ने गंगा मां से उनके रिश्ते और मजबूत बना दिए हैं। यहाँ एक रोजेदार ने बताया कि गंगा के मैली होने की चिंता हमें भी है, इसलिए हम भी गंगा की सफाई के प्रति जागरूक रहते हैं।
ये ऐसा है ना कि ये धार्मिक स्थान है, यहाँ सारे धर्म के लोग आते हैं और हम लोगों को भी आने के लिए कोई नहीं रोकता है, इसलिए हम लोग भी यहाँ आते हैं, वज़ू करते हैं और नमाज़ पढ़ने के लिए चले जाते हैं। रमज़ान का महीना चल रहा है, ये महीना हम लोग ज़्यादातर रोज़े रहते हैं और वज़ू करने के लिए यहाँ गंगा जी पे आते हैं।
क्या वजह है जो गंगा जी में यहाँ पे वजू करते हो?
ये ये धार्मिक स्थान तो है ही है, बहता हुआ पानी पवित्र माना जाता है, तो हम लोग इसको पवित्र और पाक मानते हैं गंगा जी को।
ये ये सिर्फ गंगा का पानी जिस मेरे उलमा लोग बताते हैं, जहाँ पे धार चले, जो जिस नहर में धार चले तो उस नहर में पानी पीना भी पाप है, हम लोगों के पी पी सकते हैं और वज़ू भी करते हैं। वज़ू करने के ज़रिए ये है हम लोग नमाज़ पढ़ने जाते हैं वज़ू करके।
तो Farrukhabad में क्या गंगा जमुनी तहजीब की क्या मिसाल है?
यही मिसाल है।
मिसाल ये है कि कानो पानी यहाँ सभी लोग आते हैं, अपने हिंदुस्तान के अंदर जितने भी धर्म के लोग हैं सभी लोग यहाँ आते हैं और सभी लोग मानते हैं इसको।
आपको बता दें कि गंगा किनारे बसे शहर Farrukhabad की अपनी लगभग 300 साल पुरानी विरासत है। जिस नवाब मोहम्मद खां बंगश ने शहर की नींव रखी, उसी के वारिसों ने जंग आजादी में इसकी सड़कों को अपने खून से सुर्ख कर दिया। इसकी गंगा जमुनी तहजीब की मिसाल ये है कि यहां आज तक कभी सांप्रदायिक दंगा नहीं हुआ। Punjab Kesari टीवी के लिए Farrukhabad से दिलीप कटियार की रिपोर्ट।